नमस्ते। आँखों के नीचे की सूजन या puffy eyes से काफ़ी लोग परेशान रहते हैं। ये puffy eyes होने के कारण उनकी उम्र भी ज़्यादा दिखती है और सोने के बाद भी वो हमेशा ही टायर्ड लगते हैं। ऐसा लगता है कि उनकी नींद पूरी नहीं हुई और हमेशा अनफ्रेश लगते हैं। तो इस puffy eyes के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो puffy eyes के कारण क्या-क्या होते हैं? पहले कारण होता है Ageing प्रोसेस। जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है वैसे ही आंखों के नीचे ज़्यादा सूजन दिखना और puffiness दिखना बढ़ भी जाता है। तो आंखों के नीचे की जो स्किन है वो बहुत पतली होती है, तो ये त्वचा पतली होने की वजह से उसके नीचे वाला जो फैट है वो आसानी से बाहर की तरफ प्रोट्रूड कर जाता है, बाहर की तरफ निकल जाता है। इसकी वजह से आंखों के नीचे सूजन दिखती है। ऐसी सूजन 30 साल की उम्र के बाद दिखने लगती है धीरे-धीरे और टाइम के साथ ये और ज़्यादा ख़राब होने लगती है। अगर आपकी puffiness फैट के प्रोट्रूजन की वजह से है तो ये पूरे दिन रहता है और ये सुबह जब आप उठते हो तब आपको लगता है कि ये सूजन ज़्यादा दिख रही है, लेकिन ये दिन के अंत तक भी वैसे ही दिखता है, ये कम नहीं होता। तो अगर आपकी puffiness पूरी दिन रहती है तो ये फैट प्रोट्रूजन के कारण हो सकती है। दूसरा कारण होता है water retention. अगर आपको हार्मोन का उतार चढ़ाव है या आपने ज़्यादा नमक ले लिया है या आपका, आ, ब्लड प्रेशर की गोलियां जो है वो आपकी प्रेशर नहीं कंट्रोल कर पा रही, तो इसकी वजह से भी शरीर में water retention होता है। तो जब भी ऐसे शरीर में पानी जम जाती है तो आंखों के नीचे puffiness आना सबसे पहले देखा जाता है। कुछ एलर्जीज़ की वजह से भी आपके आंखों के नीचे सूजन आ सकती है। अगर आपको allergic rhinitis है या क्रॉनिक sinusitis है या कुछ क्रीम की वजह से एलर्जी है तो भी आपको आंखों के नीचे सूजन देखी जाती है। अगर आपको एटोपिक डर्मेटाइटिस है और बार-बार आंख रगड़ने का आदत है तो भी आंखों के नीचे सूजन दिख सकती है। अगर आपको पेट के बल सोने की आदत है तो भी सुबह जब भी आप उठोगे तब आपको लगेगा कि आपके चेहरे और आंखों के नीचे की एरिया बहुत सूज गई है। ये वाली सूजन जैसे दिन बीतती जाती है तब कम होने लगती है। तो अगर आप पेट के बल सोते हो तो ध्यान रहे कि ये पेट के बल सोने वाला पोजीशन बिल्कुल सही नहीं है। ये आपके चेहरे में थोड़ा सा रिंकल्स भी कराता है और आंखों को भी थोड़ा पफी करता है। तो इसीलिए बेस्ट रहेगा अगर आप अपने बैक में सोए तो, और सीधा होके फेस ऊपर करके सोने का वाला पोजीशन अपने स्किन के लिए सबसे बेस्ट रहता है। तो इसका इलाज क्या है? इसका इलाज निर्भर करता है कि कौन से ग्रेड का puffiness है। क्या आपकी puffiness बहुत थोड़ा सा ही है, मतलब माइल्ड है या moderate है या सीवियर है, तो उस हिसाब से ये इसका ट्रीटमेंट डिपेंड करता है। अगर आपकी puffiness माइल्ड है तो एक ठंडा सा चम्मच आप अपनी आंखों के नीचे हल्के से रख सकते हो, इससे भी आपकी puffiness काफ़ी कम हो जाएगी। तो एक स्टील की चम्मच आप अपने फ्रिज में रख सकते हो पूरे रात और सुबह उठते ही उसको हल्के से आपके आंखों के नीचे मसाज कर सकते हो, इससे भी आपको puffiness काफ़ी कम लगेगी। इसके अलावा आप tea bags या आ, कटा हुआ आलू या कटा हुआ ककड़ी को भी अपने आँखों के ऊपर रख सकते हो। अगर आप बहुत जल्दी में रहते हो और आपको ऐसे करने का टाइम नहीं है तो भी आप ये ठंडा स्पून सिर्फ आँखों के नीचे पाँच या दस सेकंड के लिए भी लगाओगे तो भी आपकी ये सूजन काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। आप ऐसे क्रीम्स यूज़ कर सकते हो जिसमें कैफ़ीन हो। सो अंडर आई क्रीम जिसमें कैफ़ीन हो वो आप अगर लगाओगे तो आपके ये सूजन काफ़ी हद तक कम हो सकती है। तो ये क्रीम आप रात को सोने से पहले और सुबह उठते ही आप आंखों के नीचे लगा सकते हो। आपकी puffiness moderate है और किसी किसी एंगल में ही दिखती है, मतलब जैसे कि आप ऐसे ऊपर करके दिखते हो तभी जाके ये puffiness ज़्यादा दिखती है, तो आप इसको फिलर से इम्प्रूव करा सकते हो। तो अगर आंखों के नीचे जो Tear trough एरिया है वहाँ पे हम अगर हाइलुरोनिक एसिड फिलर इंजेक्ट करते हैं तो जो भी ये ग्रूव रहता है eye bags और cheeks के बीच में वो भर जाता है। तो इसकी वजह से आपकी जो आंखों के नीचे की puffiness है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो ये फिलर क्या है? ये हाइलुरोनिक एसिड तत्व से बना हुआ रहता है। इसको हम आंखों के नीचे इंजेक्ट करते हैं। इसका प्रोसीजर टाइम रहता है बस 20 से 25 मिनट और इसका असर रहता है एक से डेढ़ साल तक। तो हर डेढ़ दो साल में आपको ये वापस रिपीट करना पड़ सकता है। ध्यान रहे कि हमेशा आप एक ट्रेंड प्रोफेशनल के साथ ही ऐसे Tear trough इंजेक्शन्स कराएं, क्योंकि अगर ये गलत जगह पे इंजेक्शन लग गया तो फिर आपकी puffiness और ख़राब दिख सकती है। अगर तजुर्बे वाले डॉक्टर ने किया है तो ये इंजेक्शन्स के कोई Side effects नहीं होता। थोड़ा सा ब्रूजिंग, थोड़ा सा ब्लीडिंग जैसा हो सकता है और सूजन आ सकती है जो चार से पाँच दिन तक रहेगा, लेकिन एक हफ्ते में ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। तो ये हाइलुरोनिक एसिड करता क्या है? ये जब हाइलुरोनिक एसिड हम आंखों के नीचे इंजेक्ट करते हैं तो ये बॉडी से वाटर को अट्रैक्ट करता है, तो फिर उसके बाद वो फूल जाता है। तो ये फूलने की वजह से ये भी जो गड्ढा है उसको ये भर देता है। अगर आपकी puffiness बहुत ज़्यादा है और उम्र भी पचास साल के ऊपर है तो फिर आपको सर्जरी ही बेस्ट ऑप्शन रहेगी। बाकी चीज़ों से आपकी ये puffiness में ज़्यादा सुधार नहीं आएगा। तो लोअर आईलिड blepharoplasty कर सकते हैं। इस प्रोसीजर में एक पतला सा इंसिशन दिया जाता है लोअर आईलिड में, फिर उसके बाद स्किन को उठा के उसके अंदर की जो fat है उसको निकाला जाता है, फिर स्टिच किया जाता है। इसके बाद कोई स्टिच का मार्क नहीं दिखता, कोई दाग नहीं रहता और बहुत अच्छे से आपकी puffy eyes कम हो सकती है। तो अगर आपका बहुत ज़्यादा puffiness है और उम्र भी पचास साल से ऊपर है तो फिर लोअर आईलिड blepharoplasty आपके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो ये था छोटा सा वीडियो puffy eyes के ऊपर। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और इससे कुछ सीखने को मिला। अगर आपको ऐसे स्किन और हेयर संबंधित वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप हमें हमारा Instagram handle dr Aanchal MD में फॉलो कर सकते हो। हमारा ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।